Word rather एक ऐसा word है जिसके कई uses है और अक्सर लोग पूछते रहते हैं कि word rather को कहा कहा इस्तेमाल कर सकते हैं तो friends अगर आप भी word rather को लेकर confused रहते हैं तो ये वीडियो आप के लिए है तो आएए friends सीखें कि आप world rather का इस्तेमाल कहा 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 कर सकते हैं सबसे पहला use, word rather का use आप quite या weary के जगह पर कर सकते हैं यानि जहां आपको कहना हो बेलकुल या बहुत वहाँ पर word rather का use आप कर सकते हैं और जब word rather के use आप बहुत या बेलकुल के लिए करेंगे तो आपको ये बात याद रखना है कि इसका use अच्छे sense में नहीं किया जाता यानि negative sense में किया जाता है कैसे आईए कुछ examples में इन बातों को समझें जैसे अगर आपको कहना हो कि या room बहुत गंदा है या your room बेलकुल गंदा है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे अगर आप चाहें तो इस sentence के लिए ये भी कह सकते है आज मैं बहुत थक गया हूँ तो इस sentence के लिए आप कहेंगे यानि आज मैं बहुत थक गया हूँ अगर आप चाहें तो इस sentence के लिए कह सकते हैं आज मैं बहुत थक गया हूँ अगर आपको कहेना हो कि इस question को समझना बहुत मुश्किल है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे इस question is rather difficult to understand यानि इस question को समझना बहुत मुश्किल है तो फ्रंस आपने हैं देखा कि what rather का इस्तिमाल very या quite के जगह पर हुआ और इन सभी sentences में what rather का use आप negative sense में किये यानि नापसंद के sense में किये आइए what rather का दूसरा इस्तिमाल देखते हैं जब what rather के पहले और लिखा जाता है तो इसका मतलब होता है बलकि और इस word का use हम तब करते हैं जब हम अपनी बातों को correct कर लें या अपनी बातों को precise कर लें जैसे कई बार आप किसी से बात करते हैं और आपको लगता है कि आपने कुछ गलत बोल दिया तो आप तुरंट अपनी बातों को correct कर लेते हैं तो यहां अपने बातों को correct करने के लिए आप बोलते हैं और rather जैसे कई बार आप किसी दुकांदार से कहते हैं एक किलो चीनी देना बलकी दो किलो तो फरन्ट सबसे पहले आपने बोला एक किलो लेकिन आपको तुरंद फिल हुआ कि आपने कुछ गलत बोल दिया तो आपने अपने बात को correct करते हुए कहा बलकी दो किलो तो यहां बलकी के लिए आप बोलेंगे और rather जैसे यानि एक किलो चीनी देना बलकी दो किलो मेरे पास एक मोबाइल है बलकी दो मोबाइल है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I have a mobile और rather two mobiles दो लोग थे बलकी तीन लोग थे तो इस sentence के लिए आप कहेंगे there were two men और rather three men मैंने एक टॉफी खाया बलकी दो टॉफी खाया तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I had a toffee और rather two toffees तो फ्रेंट्स वर्ड और rather का इस्तिमाल तब करते हैं जब हम अपनी बातों को correct कर लें या जब हमें ये लगे कि मैंने पहले कुछ गलत बोल दिया है और उसे सुधार कर मुझे कुछ नया बोलना है या कुछ दूसरा बोलना है I have a friends rather का तीसरा use देखें अक्सल लेर्नर इस बात को लेकर confuse रहते हैं कि rather than और instead of में क्या फर्क है क्योंकि इन दोनों का मतलब होता है के बजाए लेकिन वो नहीं समझ पाते हैं कि कब हमको कहना rather than और कब हमें कहना instead of तो आए फ्रेंड्स उनकी confusion को खत्म करते हैं rather than और instead of दोनों का मतलब होता है के बजाए लेकिन इन दोनों words में दो फर्क है पहला what rather than का use हम तब करते हैं जब हम बात पसंद की करें यानि preference की करें वही हम instead of का use तब करते हैं जब हमें simply ये कहना हो कि इसके बजाए वो यानि कहने का मतलब है कि rather than में पसंद वाली बात होती है लेकिन instead of में पसंद वाली बात नहीं होती यानि preference नहीं होती और दूसरा और बहुत important फर्क होता है कि rather than के बाद आने वाला verb उसी form में होनी चाहिए जिस form में rather than के पहले verb आया हुआ है यानि अगर rather than के पहले ing form है तो rather than के बाद भी ing form होनी चाहिए इस बात को याद रखना आप के लिए बहुत जरूरी है कि आप rather than के बाद आने वाला verb उसी form में लिखें जिस form में rather than के पहले आया हुआ verb है लेकिन अगर हम बात instead of की करें तो instead of के साथ ऐसा नहीं है यानि instead of के पहले आया verb जिस form में है जरूरी नहीं कि instead of के बाद आने वाला verb उसी form में हो लगता है आप समझे नहीं आये इन सभी बातों को examples में बहतर तरीके से समझे अगर मुझे कहना हो कि मैं TV देखने के बजाए सोना पसंद करता हूँ तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I prefer sleeping rather than watching TV यानि मैं TV देखने के बजाए सोना पसंद करता हूँ तो friends आपने देखा कि यहां rather than के बाद आने वाला verb आइंजी form में है क्योंकि rather than के पहले आने वाला verb भी आइंजी form में है तो ये बात काफी माइने रखती है कि अगर आप rather than का इस्तिमाल करेंगे तो rather than के बाद आने वाला verb उसी form में हो जैसा rather than के पहले आया हुआ verb है यानि दोनों का form एक ही होना चाहिए आईए एक example instead of पर देखें अगर आपको कहना हूँ कि टीवी देखने के बजाए मैं सो गया तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I select instead of watching TV यानि TV देखने के बजाए मैं सो गया तो पर अब तो आप ने देखा कि instead of के बाद आने वाला verb उसी form में हो जैसा rather than के पहले आया हुआ WAV है ऐसा करना जरूरी नहीं है मैं बिकार बेटने के बजाए काम करना पसंद करता हूं तो sentence के लिए आप कहेंगे I prefer working rather than sitting idle यानि मैं बेकार बैठने के बजाए काम करना पसंद करता हूँ Friends, यहाँ आपने देखा कि rather than के बाद मैंने बोला ing form क्योंकि rather than के पहने आया है ing form लेकिन अगर मुझे कहिना हो बेकार बैठने के बजाए मैं काम करता हूँ तो इस sentence के लिए आप कहेंगे कि मैंने ing form नहीं बोला क्योंकि instead of के बाद अगर ing form आया है तो जरूरी नहीं कि instead of के पहले भी ing form आये तो Friends, उम्मीद करता हूँ कि आपने इस बात को अच्छा से समझा कि rather than और instead of में क्या फर्क है कैसे बोलना है rather than और कैसे बोलना instead of यहां मैं आपको बता दूँ कि ऐसे सेक्रो लेसन जानने के लिए आप मेरे application को install कर सकते हैं जिसका link मैंने description में दिया हुआ है फिर मिलेंगे कुछ और अच्छा lessons के साथ तब तक के लिए बाई